हेलो स्टूडेंट्स, आज मैं आपको voice of the rain poem पढ़ाऊँगा जो प्लस वन क्लास के लिए है और इसे वॉल्ट विटमैन के द्वारा लिखा गया है। तो सबसे पहले वॉइस ऑफ द रेन यानी कि वर्षा की आवाज़, जहाँ पर वॉल्ट विटमैन ने पर्सोनिफिकेशन का प्रयोग किया है, यानी कि जो नॉन लिविंग थिंग्स होती हैं वो बोलती नहीं है। जैसे वर्षा है, जब वो होती है वो बोलती नहीं है, आवाज़ नहीं करती है वो। तो यहाँ पर कवि ने उसकी आवाज़ को दिखाया है, यानी कि बारिश बोल रही है। तो यहाँ पर कवि ने पर्सोनिफिकेशन का प्रयोग किया है, P E R S O N I personification का प्रयोग किया है जहाँ कवि ने, यानी कि बारिश बोल रही है। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग पोइम है, पढ़ेंगे हम वन बाय वन। तो सबसे पहले है and who are thou said I. I किसके लिए प्रयोग किया गया यहाँ? पोइट के लिए। आई कौन है यहाँ? Poet. To the soft falling shower and who are thou. Thou का मतलब यहाँ क्या है? यू। सैड आई यानी कि पोइट। पोइट ने कहा हु आर दो यानी कि तुम कौन हो। कवि वर्षा से यहाँ पूछता है कि तुम यहाँ कौन हो। To the soft falling shower, नीचे धरती पर वर्षा के रूप में गिरती हुई बारिश से कवि यहाँ पूछता है कि तुम कौन हो। Which strange to tell gave me an answer as here translated. Which strange to tell, जो आपको बताने में अजीब लगेगा अब आपको कि बारिश ने मुझे क्या किया, गेव मी एन आंसर, बारिश ने मुझे जो उत्तर दिया, एज हेयर ट्रांसलेटेड, जो यहाँ पर मैं आपको अब उसका ट्रांसलेट करूँगा, बताऊँगा कि बारिश ने क्या उत्तर दिया कवि को जब कवि ने उससे पूछा हु आर यू, कि तुम कौन हो। तो आप हैरान रह जाओगे ये जानकर कि बारिश ने उसका उत्तर दिया। तो I am the poem of the earth said the voice of the rain. I यहाँ किसके लिए लगा है? रेन के लिए, बारिश के लिए। I am the poem of the earth. बारिश ने क्या उत्तर दिया कवि को कि मैं अर्थ की पोएम हूँ।
Said the voice of the rain जो बारिश की जो आवाज़ है उसने क्या उत्तर दिया? बारिश ने बोलते हुए कवि को उत्तर देती है कि मैं ही इस पृथ्वी की पोएम हूँ, इस पृथ्वी की पालनहार हूँ, मैं ही हूँ। तो आंसर देती है जहाँ पर रेन कवि को। नेक्स्ट है Eternal I rise impalpable out of the land and the bottomless sea. Eternal का मतलब क्या होता है? नॉट एंडिंग, जिसका कोई अंत ना हो। आई राइज इम्पावेबल, इम्पावेबल का मतलब होता है जिसे छुआ ना जा सके, नॉट टचड। इंटरनल कभी ना खत्म होने वाली। आई राइज, बारिश कहती है कि कभी ना खत्म होने वाली मैं पैदा होती हूँ। इम्पावेबल जिसको छुआ नहीं जा सकता। आउट ऑफ द लैंड, इस धरती से ही, इस पृथ्वी से ही मैं पैदा होती हूँ। And the bottomless sea, bottomless का मतलब होता है जिसका कोई किराना किनारा ना हो, जो विशाल समुंदर है वहाँ से, और इस धरती से मैं पैदा होती हूँ, यही मेरी बर्थ प्लेस है बारिश का। फिर आगे बारिश क्या कहती है? Upward to heaven whence, whence का मतलब होता है फ्रॉम वेयर, जहाँ से, from where. Upward to heaven whence vaguely formed altogether changed and yet the same. Upward, फिर मैं धरती से पैदा होकर, समुंदर से पैदा होकर, एवेपोरेशन का भी जहाँ कवि ने प्रयोग किया है, एवेपोरेट कैसे होती है बारिश। अपवर्ड टू हेवन, मैं फिर ऊपर आसमान में चली जाती हूँ। वेंस जहाँ से, वेगुली बड़े बड़े, फॉर्मड आर टुगेदर चेंज्ड, जहाँ पर बड़े बड़े बादलों के रूप में मैं बादल निर्मित कर लेती हूँ। ऑल टुगेदर चेंज्ड, फिर सब कुछ ही एक साथ बदल जाता है। एंड येट द सेम, और फिर मैं बारिश के रूप में, बारिश रूपी जो बूंदे हैं उसके रूप में मैं फिर वापस आ जाती हूँ धरती पर।
नेक्स्ट पैसेज है हमारा I descend to lap the drought's atomies dust layer of the globe. I किसके लिए लगा है? रेन के लिए। डिसेंड मैंने नीचे आना। बारिश कहती है कि जब मैं धरती से ऊपर उठकर बड़े बड़े बादल बनाती हूँ तो फिर मैं, मेरी प्रोसेस क्या है आगे, काम क्या है उसका? आई डिसेंड, फिर मैं नीचे आ जाती हूँ। टू लैब, लैब मैंने क्या है, मीनिंग क्या है लैब का? वॉश, धोने के लिए। द ड्रॉट्स, सूखी हुई चीज़ों को, जो धरती पर सूखी हुई चीज़ें हैं हर एक उनको धोने के लिए मैं नीचे आ जाती हूँ। एटॉमिक्स का मतलब क्या होता है? टाइनी पार्टिकल्स ऑफ एवरीथिंग, यानी कि हर एक चीज़ को। Dust layers of the globe, धरती की जो धूल की परतें हैं, धूल मिट्टी है, उसको धोने के लिए, सूखे को धोने के लिए, टाइनी पार्टिकल्स ऑफ एवरीथिंग, जो धरती पर हर एक धूल कण को धोने के लिए, फिर मैं हरा भरा करने के लिए बारिश के रूप में नीचे आ जाती हूँ। And all that in them without me, और इन सभी चीज़ों में, विदाउट मी मेरे बिना, यानी कि बारिश के बिना ये सभी चीज़ें वर सीड्स ओनली, कैसी हैं? केवल मात्र वो बीज हैं, यानी कि धरती में छिपे हुए बीज, वो बीज ही बनकर रह जाते हैं अगर वहाँ बारिश ना हो। वो हरे भरे उगते नहीं हैं, उनका वर्थ नहीं होता है, वो पैदा नहीं होते हैं। लेटेंट का मतलब क्या होता है? हिडन, छुपे हुए, धरती में जो छुपे हुए अनबॉर्न, अनबॉर्न यानी कि जो पैदा नहीं हुए, जो पौधे के रूप में, प्लांट के रूप में बाहर नहीं आए हैं, वो किसके बिना बाहर नहीं आते? बारिश के बिना। बारिश के बिना वो व्यर्थ ही हैं, बीज ही पड़े हैं वहाँ धरती में, उस मिट्टी में, उनका कोई वैल्यू नहीं है वहाँ पर। तो बारिश ने यहाँ पर अपनी इम्पोर्टेंस को दिखाया है। And forever why day and night, और आगे फिर बारिश क्या कहती है? एंड फॉर एवर, और सदा के लिए, वाई डे एंड नाइट, दिन और रात, give back life to my own origin, give back life to my own origin. जहाँ पर बारिश ने जो उसका बारिश का वाटर साइकिल है, वाटर साइकिल उसकी जो प्रोसेस है, यानी कि धरती से नीचे उठना, फिर भाप बनकर ऊपर जाना, फिर वर्षा के रूप में नीचे आना, ये उसकी प्रोसेस दिन और रात चलती रहती है। और वो अपनी ओरिजिन, ओरिजिन को, उत्पत्ति को जन्म देती रहती है, अपनी लाइफ को जन्म देती रहती है। बारिश बनकर फिर वो नीचे आ जाती है, धरती से ही ऊपर उठती है। नेक्स्ट है and make pure and beautify it, और अपनी इस प्रक्रिया को वो साफ सुथरा करती है और इसको खूबसूरत बनाती है। जब वो धरती पर आती है तो हर एक चीज़ को वो साफ़ सुथरा कर देती है और इसको खूबसूरत बना देती है। इस प्रकार वो अपना वाटर साइकिल की जो प्रोसेस है उसकी वो चलती रहती है। लास्ट में है for song issuing from its birth place after fulfilment wandering. कवि ने जहाँ अपने सॉन्ग की तुलना किससे की है, पैरेलल समानता किसके साथ दिखाई है, बारिश के साथ, रेन के साथ अपनी समानता को दिखाया है कि कवि कैसे, कि कवि का जो गीत है वो कहाँ से पैदा होता है, issuing from its birth place. कवि का जो गीत है वो कहाँ से पैदा होता है, कवि में से ही, कवि ही उसकी रचना करता है। आफ्टर फुलफिलमेंट, जब ये पूरा हो जाता है, वंडरिंग, इधर उधर घूमता है, यानी कि कवि के जो सॉन्ग है, कवि की जो कविता है, उसको जब वो लोग सुनते हैं इधर उधर से, तो कवि की जब जो गीत जो है उसका पोएम है पूरी हो जाती है, लोग उसको सुनते भी हैं, तो कवि की इससे भरपाई हो जाती है। रैकड और अनरैकड, चाहे इस गीत की ओर कोई, इस कविता की ओर कोई ध्यान दे चाहे ना दे, इससे कवि को कोई फर्क नहीं पड़ता। उसी प्रकार बारिश भी जब होती है, नीचे धरती पर आती है बूंदों के रूप में, तो चाहे उस किसी को अच्छा लगे चाहे किसी को बुरा लगे, इससे बारिश को कोई फर्क नहीं पड़ता है। ड्यूली विद लव रिटर्न्स, और इससे ही कवि को, जब कवि अपनी गीत का कविता की रचना कर लेता है, इधर उधर घूमता है, उसको सुनने वाले सुनते हैं, उसको चाहने वाले, तो इससे उसका जो प्यार है वापस मिलता है, लोगों का प्यार उसको वापस मिलता है, उसे अपनी खुशी महसूस होती है कवि को। तो I hope ये कविता आपको वॉइस ऑफ the rain अच्छे से समझ आ, आ गई होगी। Thank you.